आज संवाददाता सम्मेलन बुलाने का मुख्य उद्देश्य है कि पूरे देश में आप सब साथियों को पता है कि पूरे देश में लोकसभा का चुनाव हो रहा है और एनडीए गठबंधन पूरी मुस्तैदी से हम लोग पूरे देश में 543 लोकसभा सीट पर चुनावी अभियान में हमारे बड़े नेता से लेकर के और स्टेट लीडर, इवन कि हमारा जो जिला अध्यक्ष है, <clears throat> सभी लोग उसमें सम्मिलित है। और आप सब लोगों को पता है कि देश के प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी आज के तारीख में विश्व के सबसे सर्वमान्य नेताओं के रूप में, सबसे लोकप्रिय नेताओं के रूप में माने जाते हैं। और उनके नेतृत्व में जो 10 वर्ष में देश का विकास हुआ, चाहे one nation one ration card की बात हो, हेल्थ कार्ड की बात हो, उज्ज्वला योजना की बात हो, तो इस समाज में जितना भी गरीब, शोषित, दलित, इवन की ऊंची जाति के जो गरीब लोग हैं, सबों के हित की बात, किसानों के हित की बात, नौजवानों के हित की बात हमारे प्रधानमंत्री जी ने किया। और one nation one ration card के तहत आपने देखा होगा कि 1 अरब 40 करोड़ की आबादी में 81 करोड़ लोगों को मुफ्त में राशन मुहैया किया जा रहा है। उसी तरह से जो लोग गरीब थे, पैसे के अभाव में, दवाई के अभाव में उनकी मृत्यु हो जाया करती थी। प्रधानमंत्री जी ने कहा कि नहीं, देश का मौलिक संविधान में मौलिक अधिकार है कि चाहे गरीब हो या अमीर हो, उसको जीने का अधिकार है। और उन्होंने अपने कोष से 5 लाख रुपया दिया और जिससे कि काफ़ी संख्या में पूरे देश में गरीब लोगों का मौत के मुंह से इलाज कराया और बच के निकला। उसी तरह से बहुत सा स्कीम उन्होंने 10 वर्षों में से बताऊँ दसों स्कीम उन्होंने पास किया, जैसे महिलाओं का आरक्षण की व्यवस्था हुई, नौजवानों को नौकरी की व्यवस्था हुई, किसान को उसके हक दिया गया। तो इस ढंग से पूरे देश में आज के समय में जो चुनाव हो रहा है वह प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में चुनाव हो रहा है और पूरे देश से की आबादी 70 से 75% आबादी प्रधानमंत्री के नेतृत्व पर विश्वास करता है। और निश्चित रूप से हमारी पार्टी और हमारा संगठन पूरे देश में है और ख़ास करके बिहार में हमारी पार्टी, हम लोग एनडीए गठबंधन के साथ हैं। और पूरी मुस्तैदी से हमारा जो जिला संगठन है, हमारा जो प्रखंड संगठन है और हमारा जो दलित सेना का संगठन है, हम लोग <clears throat> Bihar में 40 में 40 सीट पर संगठन की ओर से काफ़ी तैयारी कर रहे हैं और पूरे देश में 400 पार जो प्रधानमंत्री जी का नारा है और बिहार में 40 में 40 सीट का जो नारा है, मैं समझता हूँ कि 4 जून को जब रिजल्ट आएगा तो निश्चित रूप से हमारे प्रधानमंत्री जी तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण लेंगे।
सर, एक सवाल इधर है, आप जब केंद्रीय मंत्री थे तो आप केंद्रीय मंत्री होने के नाते कई बार रोजगार कैंप लगाया और नौकरियां दी। प्रधानमंत्री मोदी की सभाओं में सरकारी नौकरी का मुद्दा क्यों गायब है? क्यों आपकी पार्टी को या बीजेपी को ये नहीं लगता है कि देश के युवाओं को सरकारी नौकरी की जरूरत है?
निश्चित रूप से ज़रूरत है और दिया भी गया और दिया भी जाएगा। देखिए, इतना बड़ा देश है, 1 अरब 40 करोड़ की आबादी है।
जी।
अब एक साथ तो जितने हमारे बेरोजगार नौजवान हैं सबको नौकरी देना तो संभव नहीं है, क्रमशः होगा धीरे। जैसे प्रधानमंत्री जी ने घोषणा किया और हम लोगों ने 10 लाख लोगों को नौकरी देने की व्यवस्था भी की, उसी तरह से अब तीसरी बार जब वो प्रधानमंत्री चुन के आएंगे, शपथ ग्रहण लेंगे, तो फिर हम लोगों का एक अभियान होगा कि देश में जितना बेरोजगार नौजवान है उसको निश्चित रूप से रोजी रोटी की व्यवस्था किया जाए।
प्रियंका गांधी ने कहा है कि ओवैसी जो है बीजेपी के लिए काम कर रहे हैं। प्रियंका गांधी ने कहा है
नहीं नहीं नहीं, देखिए ये सब तो विपक्ष का काम है विरोध करना। आप कितनों सरकारी पक्ष के लोग कितना अच्छा काम करेंगे तो विपक्ष उसका विरोध करेगा।
ओवैसी पर साधा निशाना कि बीजेपी के लिए काम कर रहे हैं।
नहीं नहीं, ओवैसी क्या कर, ओवैसी की अपनी पार्टी है, वो अपना देश में, पूरे देश में अपना चुनाव अपने उम्मीदवार को लड़ाता है, उसमें बीजेपी का कहीं कुछ लेना देना नहीं है।
सर, हाजीपुर चुनाव प्रचार में जा रहा है।
हाजीपुर के चुनाव प्रचार में यदि आवश्यकता होगी मुझको बुलाया जाए। मैं पहले भी कहा हूँ, आज से एक महीना पहले मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि बिहार में 40 में 40 लोकसभा सीट है और जहाँ भी जरूरत होगी जो मुझको बुलाएंगे मैं निश्चित रूप से वहाँ जाऊँगा। इवन कि हाजीपुर में भी जरूरत होगी तो वहाँ के लोग मुझको बुलाएंगे तो मैं निश्चित रूप से जाऊँगा।
आपको नहीं लगता कि जरूरत है वहां पर?
क्या लगता है नामांकन में आप नहीं गए और चुनाव प्रचार में चिराग जी आपको
पारस जी,
कोई धीरे
बुलाएंगे?
एक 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 करके पूछे, एक एक करके।
एक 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 कर बोलिए।
नामांकन में चिराग जी आपको नहीं बुलाए लग रहा है चुनाव प्रचार में आपको बुलाएंगे?
वो तो चिराग जी की इच्छा पर है, चिराग क्या करता है नहीं करता है वो समझे कि मेरा जो कर्तव्य है, मैं एनडीए गठबंधन का पार्ट हूँ, मेरा जो कर्तव्य है यदि मुझको बुलाया जाएगा, निमंत्रण दिया जाएगा तो मैं निश्चित रूप से जाऊँगा।
नामांकन में तो निमंत्रण दिया गया था, लेकिन उन्होंने कहा कि आपको 20 कॉल किए हैं।
नहीं, नो। अब वो क्या कहे नहीं कि उनसे पूछिए, हमको निमंत्रण नहीं मिला। आप एक बात जान लीजिए, एयरपोर्ट बगल में है, मेरा रेजिडेंस यहाँ है, मैं इसी में रहता हूँ, पार्टी कार्यालय के में रहता हूँ, इसी में है। chirag paswan जी रोज़ 2 बार आते हैं और जाते हैं। यदि उनके दिमाग में होता है कि हमको चाचा से आशीर्वाद चाहिए तो फिजिकली आकर के हम आशीर्वाद लेते और कहते चलिए चाचा नॉमिनेशन।
है कि नहीं?
उनका कहना है कि 20 कॉल किया लेकिन आपने किसी ने रिसीव नहीं।
अब मैं कह रहा हूँ कॉल ही नहीं किया तो उनके कहने से क्या होगा? मैं जो कह रहा हूँ वो ना सही है जी। वो तो उम्मीदवार हैं, इस होकर आते जाते हैं रोज chirag paswan जी, आगे कहते हैं ना कि चाचा चलिए जा नामांकन में चलिए। इसलिए ये सब देखिए, ये सब न्यूज़ जो है सो दिग्भ्रमित करने के लिए न्यूज़ है, ऐसी कोई बात नहीं है।
प्रचार, लेकिन अब प्रचार में बुलाएंगे तो आप जाएंगे?
मैं तो कह रहा हूँ कि मुझको निमंत्रण मिलेगा तो मैं जाऊँगा। चलिए।
प्रधानमंत्री का रोड शो।
और प्रधानमंत्री जी, हाँ, प्रधानमंत्री जी का रोड शो है 12 तारीख को। उसमें कल हम अपने दल के लोगों की बैठक किए थे, हमारे दलित सेना से लेकर के पूरा जिला पदाधिकारी और स्टेट के पदाधिकारी थे। 12 तारीख को जो प्रधानमंत्री का 6 बजे शाम से होगा रोड शो, उसमें हमारे पार्टी के तमाम बड़े से बड़े नेता और छोटे से नेता सभी लोग उसमें शिरकत करेंगे। चलिए चलिए, धन्यवाद। ऐसे है नहीं जी। एक बात आप लोग जान लीजिए,
एक मिनट बैठिए।
एक बात आप लोग जान लीजिए
हाँ,
कि हमारी पार्टी का संगठन पूरे देश में है और हम लोग आज से नहीं लगभग 47 वर्ष पूर्व बिहार विधानसभा के सदस्य हुए थे और हमारा नीति और नियत बिल्कुल साफ है। जहां रहते हैं हम लोग पूरी ईमानदारी से, पूरी निष्ठा से काम करते हैं। हम एनडीए गठबंधन में 2014 से लेकर अभी तक है। मैं पहले भी घोषणा किया था कि मैं जब तक राजनीति में जिंदा रहूँगा मैं एनडीए गठबंधन के साथ रहूँगा और हमारी पूरी कोशिश रहेगी, हमारे पार्टी का पूरी कोशिश रहेगा कि हम बिहार में 40 में 40 सीट जिताने का प्रयास करेंगे। आज जो मैं रोज़ एनडीए के उम्मीदवार से मैं बात करता हूँ, आज भी मैं ललन बाबू से बात किया हूँ, मुंगेर गिरिराज सिंह से मैं बात किया हूँ, सुशील कुशवाहा जी से मैं बात किया हूँ, उपेंद्र कुशवाहा जी से मैं बात कर, तो रोज़ हमारी बात है।
सर तो चिराग जी से क्यों नहीं बात कर रहे हैं?
चिराग जी से बात, हम चिराग हमसे छोटा है, मेरा भतीजा, वो हमसे बात करेगा कि हम उनसे बात करेंगे?
सर 40 सीट तो दूरी बात है।
नहीं नहीं, गलत बात है, गलत बात है। प्रश्न पूछिए सही। जो आदमी प्यासा होता है वो जाता है कुआं पर पानी पीने के लिए, कुआं उठ के चलाता है उसको पानी पिलाने के लिए।
तो सर मोदी जी के लिए तो आप जा सकते हैं ना चिराग के साथ।
नहीं, मैं तो कहा कि निमंत्रण मिलेगा मैं जाऊंगा, मैं तो खुद कह रहा हूँ।
गए भी थे औरंगाबाद, गए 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 गए
जहाँ जहाँ मोदी जी का, जहाँ जहाँ प्रधानमंत्री जी का प्रोग्राम हुआ, जहाँ जहाँ हमारे गृह मंत्री जी का प्रोग्राम हुआ, औरंगाबाद में हुआ, मैं वहाँ गया प्रधानमंत्री जी का प्रोग्राम हुआ, मैं वहाँ गया।
अमित शाह जी का हुआ, अमित शाह जी
हमारे प्रिंस राज जी सांसद प्रदेश अध्यक्ष हैं, अभी अपनी बात को कुछ बता देंगे आप लोगों को। वही है,
प्रदेश अध्यक्ष जी से पूछ रहे हैं। प्रिंस बाबू आप जवाब दो।
वही एनडीए गठबंधन के बारे में वो हम बोल दिए।
प्रिंस जी, लगातार हाजीपुर को लेकर ये सवाल उठ रहा है,
अरे इनसे बिहार के बारे में पूछो नहीं यार, हाजीपुर तो हम बोल दिए,
आखिरकार आप और chirag paswan एक साथ एक मंच पे क्यों नहीं आ रहे, कारण क्या है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। हम लोग एनडीए का एक अहम हिस्सा है और एनडीए के जहाँ भी हमारे प्रत्याशी हैं हम लोग सब जगह जा रहे हैं, सब जगह प्रचार प्रसार कर रहे हैं। आज हमारा प्रोग्राम दरभंगा में लगा हुआ है, वहाँ भी हम लोग जा रहे हैं, फिर मुंगेर भी जा रहे हैं और सभी जगह जितने भी अपने एनडीए के प्रत्याशी हैं सभी जगह हमारी जितनी भी जहाँ जहाँ जिला में हमारी जो भी हमारे पार्टी के हमारे कमेटी के सदस्य हैं सभी कोई अपने एनडीए प्रत्याशी के जिताने में पूरा प्रयास कर रहे हैं, पूरे जोर शोर से लगे हुए हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
फिर कल मुंगेर में
और बिहार में जो स्थिति है बहुत अच्छी स्थिति है। हम लोग इस बार 40 में से 40 सीट जीतने वाले हैं और जो हम लोगों ने लक्ष्य रखा है 400 पार, हम लोग बहुत अच्छे तरीके से हम लोग पार करने वाले हैं। जब तीसरे चरण का जब चुनाव हुआ है, संपन्न हुआ है, उससे जिस तरीके से बढ़ोतरी हमें देखने को मिली है, आप ही देख लीजिए तीसरे चरण का जब चुनाव जो उसका जो प्रतिशत जो बढ़ा है वो काफ़ी हम लोगों के फेवर में है और हमें ऐसे लगता है कि अनुमान जब चौथे चरण का जब चुनाव होगा उसमें भी इसी तरीके के परिणाम देखने को मिलेंगे।
लेकिन
Chirag जी बोल रहे हैं कि चाचा के लोग हमें हराने पर लगे हुए हैं।
देखिए, उनका जो ये अनुभव उनको जो मिल रहा है ये कहीं ना कहीं उनका जो टिकट बांटने का जो तरीका था और जिस तरीके से आप लोग मीडिया लोग आप लोगों ने जिस तरीके से ये खबर आप लोगों ने चलाई कि किस तरीके से टिकट को बेचा गया नहीं बेचा गया, तो ये I think ये इसके आप जब उन्होंने जब प्रत्याशियों का जब घोषणा किया तो उन्हीं के पार्टी के 21 लोग ने इस्तीफा दे दिया, 22, 21, 22 लोगों ने उन्हीं के पार्टी के थे जो उन्होंने इस्तीफा दिया है, उन्हीं के पार्टी के लोग हर जगह सभा कर रहे हैं, उन्हीं के पार्टी के लोग सभी कर रखा है।
22 लोग
ये हमारे पार्टी के नहीं है, हमारे पार्टी के जितने भी हमारे जिला अध्यक्ष या हमारे कमेटी के जितने भी सदस्य हैं वो मजबूती के साथ एनडीए के जहाँ जहाँ प्रत्याशी हैं उनके लिए चुनाव प्रचार कर रहे हैं। वो उनका क्या कहना है, वो क्यों कह रहे हैं ये हम नहीं जानते हैं, <clears throat> लेकिन गठबंधन धर्म का हम लोग पालन कर रहे हैं और हमारे नेता हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी उनके नेतृत्व में ये चुनाव लड़ा जा रहा है और जो परिणाम आएगा वो बहुत अच्छा परिणाम आएगा। हम लोग 400 पार पूरे देश में करने जा रहे हैं।
चिराग जी जहां जहां कैंडिडेट उतारे हैं वहां पे आप नजर नहीं आए हैं। चिराग जी जहां से लड़ रहे हैं वहां जाएंगे आप प्रचार में?
हम लोग खगड़िया में भी थे, वहाँ हमने मजबूती से हम लोगों ने वोट डाला है और अपने प्रत्याशी हम लोग अपने प्रत्याशी जो हम लोगों के वहाँ है उसके फेवर में हमने वोट डाला है और अच्छा माहौल है।
देख लीजिए, हम लोग वोट डाल के आए।
इस तरीके से कहना हमें लगता है ये मीडिया एक बनाना चाह रहा है, ऐसा कुछ नहीं है।
चलिए चल चल
इस चुनाव में आरक्षण और संविधान को लेकर बार बार जिक्र किया जा रहा है, कहा जा रहा है कि आरक्षण खत्म कर दिया जाएगा, संविधान।
देखिए, जब तक राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी है, रामविलास पासवान जी की विचारधारा की पार्टी है, किसी के हिम्मत नहीं है इसके ऊपर कोई सवाल उठा ले।
chirag paswan के प्रचार में जाइएगा।
चल चलिए चलिए।
हम लोग सबके प्रचार में जाएंगे, हम लोग सभी प्रचार में जाएंगे।
13 को जो है।